Hello, welcome back to Jigar Tutorials, myself Shreyansh, और इस वीडियो में हम देखेंगे जो भी हमारे पावर प्लांट्स हैं सिलेबस में, ठीक है। बेसिकली दो टाइप्स के पावर प्लांट्स हैं, Nuclear पावर प्लांट और Thermal Power Plant. टोटल मिला के हमारा सात पावर प्लांट्स के बारे में पढ़ना है, जिसमें से चार Nuclear पावर प्लांट्स हैं और तीन Thermal पावर प्लांट्स हैं, ठीक है। मैप वर्क के लिए इंपॉर्टेंट है, मैप वर्क में ही आता है ये Nuclear पावर प्लांट और Thermal पावर प्लांट। तो चलो देखते हैं। देखो, Nuclear पावर प्लांट में हमारे टोटल चार हैं, नरोरा, काकरापारा, तारापुर और कलपक्कम, ठीक है। तो ये चार हमारा है। सबसे पहले ये समझ लो कि कौन सा किस स्टेट में है, क्योंकि मार्किंग बाद में करना है, पहले आपको ये पता होना चाहिए कि किस स्टेट में है, ठीक है। तो नरोरा जो है वो उत्तर प्रदेश में है, काकरापारा गुजरात में है, तारापुर महाराष्ट्र में है और कलपक्कम तमिलनाडु में है, ठीक है। स्टेट का नाम सारा याद होना ज़रूरी है, ठीक है। तो मार्क करने में आपको आसानी हो जाएगी, मतलब मार्किंग याद करने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। नरोरा उत्तर प्रदेश, काकरापारा गुजरात में है, तारापुर महाराष्ट्र में है और कलपक्कम तमिलनाडु में है। मार्किंग बहुत टफ नहीं है, देखते हैं मार्किंग में क्या है। देखो, मार्किंग की अगर बात की जाए तो सबसे पहला हमारा कौन सा है, नरोरा है, ठीक है। नरोरा कहाँ पे है, उत्तर प्रदेश में है, ये क्लियर है। तो जो आपको मैप मिलेगा वो फिजिकल मैप पे नहीं मिलेगा, पॉलिटिकल ही रहेगा। पॉलिटिकल में मतलब स्टेट मार्क रहेगा बोर्ड में, ठीक है। तो ये हमारा उत्तर प्रदेश है, आपको दिख रहा है उत्तर प्रदेश, तो आइडेंटिफाई कर लोगे ना, ठीक है। उत्तर प्रदेश में अब हमें मार्क करना है नरोरा, तो ये कहाँ पे मार्क करेंगे, देखो ये आ, ये देख रहे हो ना, ये गुजरात वाला, राजस्थान वाला जो बॉर्डर है, ठीक है, ये लाइन, और साथ में ये वाला जो है हमारा उत्तराखंड वाला जो है, नेपाल और उत्तराखंड के बीच वाला, ये लाइन जहाँ पे आती है इसके बीचों बीच यहाँ पे आपको मार्क करना है क्या, नरोरा, ठीक है। तो ये याद रखना, गुजरात और उत्तराखंड से आने वाली जो बाउंड्री लाइन है उसके बीचों बीच आप मार्क कर दोगे नरोरा, क्लियर है ना। चलो ये हमारा हो गया पहला, नरोरा कहाँ पे है। सेकंड हमारा है काकरापारा, ठीक है। तो काकरापारा हमने अभी ऊपर देखा, काकरापारा कहाँ पे है, गुजरात में है। तो ये वाला जो मैप है, ये वाला जो पार्ट है, ये ये किस चीज़ का है, ये गुजरात है, ठीक है। आइडेंटिफाई पहले स्टेट्स तो याद कर ही लिए होगे, टेंथ में हो, बोर्ड एग्जाम देने वाले हो, चलो ठीक है। ये हो गया गुजरात, गुजरात में काकरापारा है। अब इसको मार्क करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो इसमें आप ये देखो, ये वाला जो डिजाइनिंग है, ठीक है, सॉरी थोड़ा और जूम कर लेते हैं, ठीक है। ये वाला जो पार्ट देख रहे हो, ये यहाँ पे आप मार्क करोगे क्या चीज़, गुजरात, ठीक है, काकरापारा। देखो अब यहाँ पे मार्क करने के बजाय अगर आप यहाँ मार्क कर देते हो, यहाँ मार्क करते हो, हल्का फुल्का जो है वो चलेगा, एग्जैक्ट ज़रूरी नहीं है मार्क करना, लेकिन ये याद रखना कि यहाँ पे है, इसके बजाय अगर आप इस चीज़ को यहाँ पे मार्क कर देते हो, यहाँ मार्क कर देते हो या इधर मार्क कर देते हो तो ये गलत माना जाएगा, क्लियर है ना।
तो यहाँ पे मार्क कर देना। अच्छा देखो लिखेंगे कैसे, तो यहाँ पे पॉइंट देने के बाद, चूँकि आपसे क्या पूछ रहा है, एक पॉइंट पूछ रहा है, तो पॉइंट से ही इसको डिनोट करते हैं। कुछ लोग होते हैं लिखना है गुजरात में है पता है, अब क्या करेंगे इसको पूरा पूरा सेट कर देंगे गुजरात, तो ऐसे नहीं करना है, इसको एक पॉइंट से बताना है। पॉइंट के बाद आप एक लाइन बनाओगे ऐसे और यहाँ पे लिख दोगे कि थ्री का ए, ठीक है, यहाँ पे ए लिख दोगे ऐसे जो भी है, और इसके बाद आगे इसका नाम लिख दोगे काकरापारा, ठीक है, जो भी है। तो ऐसे करके एग्ज़ाम में आपको करना है, क्लियर है ना। देखो ये हमारा हो गया काकरापारा। तीसरा हमारा है तारापुर। अब तारापुर हमारा कहाँ पे है, तो हमने पहला देखा था, पहला ही उत्तर प्रदेश में है, दूसरा हमारा गुजरात में है, तीसरा महाराष्ट्र में है। उत्तर प्रदेश में कौन सा है, नरोरा। गुजरात में कौन सा है, काकरापारा, ठीक है, जी के पढ़े हो ना, जी के, तो गुजरात में काकरापारा, ये ऐसे याद रखना, ठीक है। गुजरात में काकरापारा हो गया। उसके बाद आपका तारापुर कहाँ पे है, महाराष्ट्र में है। और महाराष्ट्र में कहाँ, तो अगर मुंबई आपको पता होगा कहाँ पे है, सिटीज़ में बोला था याद रखना सारी सिटीज़, तो अगर मुंबई पता होगा कहाँ पे है, तो जहाँ मुंबई है वहीं पे आपका तारापुर है, ठीक है। देख लेते हैं कैसे मार्क करेंगे इसको। देखो इसमें भी आपको आ, एक मिनट रुक जाओ, ये आ, आपको पता है कि मुंबई जो है ये यहीं पे है। एक बार इसको और थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, ठीक है। देखो मुंबई वाला जो पार्ट है यहाँ पे हल्का सा ऐसे दबा हुआ रहता है, ठीक है। अगर एग्जैक्टली देखोगे तो यहाँ पे आपको हल्का सा ऐसे देखने को मिलेगा। तो इसी के ऊपर जो है ये मार्क करना है आपको क्या, तारापुर, ठीक है। लिखना कैसे ये आपको बता दिया गया। यहाँ पे एक लाइन ऐसे बनाना है और यहाँ पे लिखना है फोर्थ ए जो भी है, और उसके बाद आपको आंसर लिखना है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया तारापुर। अब अगला हमारा है चौथा कलपक्कम। कलपक्कम कहाँ पे है, तो ये तमिलनाडु में है। जहाँ पे आप चेन्नई मार्क करते हो वहीं पे इसको मार्क कर सकते हो, ठीक है। सिंपल टर्म्स में एग्जैक्ट ज़रूरी नहीं है बिल्कुल एक पॉइंट पे, बस हल्का फुल्का डिफर कर सकता है, बहुत ज़्यादा डिफर करेगा तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है। बेसिकली हमारा देख रहे हो जैसे ये पूरा हमारा क्या है, तमिलनाडु है, और इस तमिलनाडु में यहाँ पे हम मार्क करते हैं चेन्नई, तो जहाँ पे चेन्नई मार्क करते हैं वहीं पे हमारा क्या है, कलपक्कम है, ठीक है ना। तो ये हमारा कलपक्कम हो जाएगा। एक बार फिर से देख लेते हैं। देखो उत्तर प्रदेश में जहाँ पे राजस्थान और उत्तराखंड वाली बाउंड्री है वो जहाँ पे आती है उसके बीचों बीच हम मार्क करेंगे क्या, नरोरा। दूसरा हमारा है काकरापारा, ये गुजरात में है, गुजरात वाला जो बताया गया जहाँ डब्लू बनता है उसके ऊपर। उसके बाद तीसरा हमारा है जहाँ मुंबई है वहाँ पे तारापुर आएगा, और चौथा हमारा कलपक्कम जहाँ पे हम चेन्नई मार्क करते हैं वहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। ये चारों इंपॉर्टेंट है। अब इन चारों में से कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट है, तो ये हमारा है तारापुर, ठीक है। तारापुर आने का मैक्सिमम चांस होता है, तारापुर या फिर कलपक्कम, ठीक है। तो तारापुर ज़रूर देख लेना, ठीक है।
प्रैक्टिस कर लेना तारापुर मार्क करने की। बाकी अगला हम देखते हैं थर्मल पावर प्लांट, ठीक है। थर्मल पावर प्लांट में हमारा तीन है, टोटल कितना था, सात था। तो Nuclear में हमने देख लिया कितना, चार। कौन कौन सा, नरोरा, काकरापारा, तारापुर और कलपक्कम। अब हमारा थर्मल में है तीन, कौन कौन सा है देख लेते हैं। एक है नामरूप, दूसरा है सिंगरौली, तीसरा है रामगुं रामगुंडम। अब एक चीज़ याद रखना, देखो यहाँ पे स्टेट का नाम लिखना भूल गया हूँ। नामरूप जो है ये आपका कहाँ पे है, आसाम में है। सिंगरौली कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में है। और रामागुंडम कहाँ पे है, ये आपका प्रेजेंट में तेलंगाना में है, ठीक है। रामागुंडम कहाँ पे है, तेलंगाना में है। हिस्ट्री में गुद्दम हिल्स पढ़े होगे ना, आंध्र प्रदेश वाली कहानी, तो तेलंगाना में है गुंदम, ठीक है। नामरूप आसाम, सिंगरौली मध्य प्रदेश और रामगुंडम ये है आपका तेलंगाना में। तो देखते हैं मार्किंग इसका, ठीक है। पहला आपका नामरूप आसाम सेवन सिस्टर्स में आता है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है इसमें, और ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, इन सातों में सबसे जो इम्पॉर्टेंट है वो है आपका यही नामरूप, ठीक है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो ये याद रखना कहाँ पे है, दिख रहा है ना, ये वाला जो पूरा पार्ट है आपका, ये यही आपका आसाम है, और इसी में ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे आपको मार्क करना है नामरूप। तो ये ज़रूर देख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है out of all these seven thermal power plant and nuclear power plant. जितने भी पावर प्लांट्स हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपका यही है नामरूप, ठीक है, प्रैक्टिस कर लेना। इसके बाद हमारा नामरूप हो गया, दूसरा हमारा था सिंगरौली और उसके बाद रामागुंडम। तो सिंगरौली कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में, आपको पता है ये मध्य प्रदेश है, ऊपर उत्तर प्रदेश के नीचे वाला रीजन। अब मध्य प्रदेश में कहाँ पे है, तो मध्य प्रदेश में भी अगर आप देखोगे तो ये वाला जो पार्ट बनता है, ठीक है, इसी में है, याद रखना। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा सिंगरौली। इसमें भी अगर आप यहाँ पे मार्क कर देते हो तो भी ठीक है, हल्का फुल्का डिफर करेगा, ठीक है। ये हो गया आपका नामरूप, सिंगरौली हो गया। इसके बाद हमारा तीसरा आता है रामागुंडम, ठीक है। रामागुंडम कहाँ पे है, ये आपका तेलंगाना में है, बताया गया हूँ। तेलंगाना जो है, नीचे वाला कौन सा है, ये पूरा आप देख रहे हो, ये पूरा का पूरा क्या है, आंध्र प्रदेश है। और इसका जो पार्टीशन हुआ है यहाँ पे, इसके ऊपर ये तेलंगाना है और ये आंध्र प्रदेश बन गया है। तो ये हमारा जो है रामागुंडम, ये कहाँ पे है, ये आपका तेलंगाना में है। और कहाँ पे आएगा, तो इसको भी बाउंड्री से ही याद रखो। ये आपका किस चीज़ की बाउंड्री है, ये वाली, ये आपकी महाराष्ट्र की बाउंड्री है ये, और इधर से आ रहा है आपका छत्तीसगढ़ की, आ, हाँ छत्तीसगढ़ की बाउंड्री। और इसके बीच में, बीच में नहीं, छत्तीसगढ़ के साइड में थोड़ा सा शिफ्ट करके यहाँ पे आपका आएगा कौन सा, तो ये आपका हो जाएगा रामागुंडम। ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन चूँकि सिलेबस में साथ ही दिया है तो प्रैक्टिस कर लेना। सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, नामरूप है और तारापुर है।
चलो ये था हमारा टोटल मैप का, एक बार फिर से पूरा देख लेते हैं। देखो इसमें आपका पहले से पहला हो गया आपका नरोरा जो कि उत्तर प्रदेश में है, दूसरा आपका काकरापारा गुजरात में है, तीसरा तारापुर महाराष्ट्र और चौथा कलपक्कम जो आपका तमिलनाडु में है, ठीक है। इसके बाद नामरूप आपका आसाम में है, मध्य प्रदेश में आपका सिंगरौली है और रामगुंडम ये आपका तेलंगाना में है। तो ये आपका था टोटल पावर प्लांट्स जो थर्मल पावर प्लांट और Nuclear पावर प्लांट्स थे, ठीक है। चलो।